Hello friends, Study High with MAHAK channel में आप सभी का स्वागत है। आज का जो टॉपिक रहेगा वो होगा Visual Basic 6.0 में स्कोप ऑफ वेरिएबल। अब ये स्कोप ऑफ वेरिएबल क्या होता है, कौन से कौन से स्कोप्स होते हैं वेरिएबल के, वो इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं the scope of variables in Visual Basic 6.0। In a simple term, अगर हम इसको सिंपल टर्म्स में बोलें कि स्कोप ऑफ वेरिएबल क्या होता है, the scope of variable is its life time of the program. Scope of variable हमें ये बताता है कि प्रोग्राम का लाइफ टाइम क्या है, कितने टाइम तक प्रोग्राम रहेगा, कितने टाइम तक उसे हम यूज़ कर सकते हैं प्रोग्राम को, राइट। देखिए, सबसे फर्स्ट हम एग्जांपल ले सकते हैं क्लोथ का। करो कि हमने एक क्लोथ बाई किया, ठीक है, हमने एक क्लोथ जो है वो बाई किया, खरीद लिया। हमें करना क्या है, हमें ये चेक करना है कि उसकी लाइफ टाइम क्या है, कितने टाइम तक वो रह सकता है, कितने टाइम तक उसके हम यूज़ कर सकते हैं। और यूज़ पर डिपेंड करता है, लाइक हमें पूरे दिन में हम उसको सिर्फ एक घंटा यूज़ करते हैं, ठीक है, या फिर ऐसा हो सकता है पूरा दिन ही उसे यूज़ करते हैं। तो अलग-अलग टाइम के अकॉर्डिंग अलग-अलग लाइफ टाइम होता है। उसी तरह से प्रोग्राम की लाइफ टाइम भी होती है। आपने एक प्रोग्राम बना दिया, कोडिंग कर दी, रन कर दिया, सेव कर दिया, सब कुछ हो गया, फाइल में सेव कर दिया प्रोग्राम को। लेकिन उस प्रोग्राम की पूरी की पूरी लाइफ टाइम कितनी रहेगी, किस कितने टाइम तक हम उसे प्रोग्राम को यूज़ कर सकते हैं। हो सकता है कि उस पर्टिकुलर कोड को हम किसी अनदर नंबर ऑफ कोड में, अनदर प्रोग्राम में उसको हम यूज़ कर लें, तो क्या हम ऐसे यूज़ कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, इन सबको मिलाकर बोला जाता है लाइफ टाइम, ठीक है, कि एज क्या रहेगी उस प्रोग्राम की। In the simple terms, scope of variable is the life time of the program. Scope of variable क्या होता है, लाइफ टाइम होता है पूरे के पूरे प्रोग्राम का, जो ये बताता है प्रोग्राम कितने टाइम तक हम यूज़ कर सकते हैं। This mean that the scope of variable is a block of code. इसका कहने का मीनिंग क्या है, this mean that the scope of variable, scope of variable is the block of code. कि स्कोप ऑफ वेरिएबल क्या है, एक ब्लॉक ऑफ कोड है, यानी एक पूरा का पूरा टास्क लिखा हुआ है। हमने एक ब्लॉक में पूरी कोडिंग कर रखी है, सारा कोड लिखा हुआ है, उससे उसी कोड के अंदर in the entire program where the variable is declare and use can be mode, जहाँ पर हम वेरिएबल को यूज़ करेंगे, जहाँ पर हमने उसे डिक्लेयर किया है, एंड can be modified, और उसको हम मॉडिफाई भी कर सकते हैं। सबसे पहली बात, वेरिएबल कौन सा यूज़ करना है उसको डिक्लेयर करना, और फिर डिक्लेयर करने के बाद जो आपने वैल्यू दिया, अगर बाय चांस उस वैल्यू को आप चेंज करना चाहते हैं, हो सकता है उसी प्रोग्राम के लास्ट में, फ्रंट में या कहीं पर भी बीच में आप कोड को चेंज कर रहे हैं। वही सेम बात जिससे लास्ट वीडियो में मैंने एग्जाम्पल लिया था कि अगर आपने एक बार स्टार्टिंग में ए की वैल्यू दे दी है 10, dim a as integer and a की वैल्यू आपने पकड़ा दी है 10 एंड ए की वैल्यू 10 कर दी। आप चाहते हैं कि इस कोडिंग के बाद, इस कोड के बाद जो नेक्स्ट वाला कोड हम लिख रहे हैं, नेक्स्ट किसी अनदर ऑब्जेक्ट पे, किसी अनदर कंट्रोल पर, तो उसमें वैल्यू जो है ए की चेंज हो जाए, हो जाएगी, लेकिन सेम स्कोप में चेंज नहीं होगी।
यहाँ पर सेम स्कोप का मीनिंग क्या है कि एक ब्लॉक ऑफ कोड में एक की वैल्यू एक ही रहेगी, अनदर ब्लॉक ऑफ कोड में चेंज हो सकती है। सपोज करो कि हमने एक प्रोजेक्ट बनाना है, उस प्रोजेक्ट में टू कंट्रोल्स का हमने यूज़ किया है। कौन से कौन से कंट्रोल का यूज़ किया है? सपोज करो कि हमने एक तो कंट्रोल यूज़ किया है टेक्स्ट बॉक्स कंट्रोल एंड दूसरा कंट्रोल हमने यूज़ किया है कमांड बटन। देन क्या यूज़ किया है? टेक्स्ट बॉक्स कंट्रोल और कमांड बटन। अब ये दो अलग अलग स्कोप्स हैं। कैसे? क्योंकि ये दो अलग अलग कंट्रोल्स हैं। टेक्स्ट बॉक्स एक अलग कंट्रोल है, कमांड बटन एक अलग कंट्रोल है, दो अलग अलग कंट्रोल्स हैं, ठीक है। अगर आपने सेम वैल्यू वेरिएबल लिया है और सेम वैल्यू भी पकड़ाई है उन्हें, सेम वैल्यू इनिशियलाइज करनी है। सपोज करो कि जब आप टेक्स्ट बॉक्स की बात करते हैं वहाँ पर भी आपने ए इक्वल्स टू टेन लिख दिया एंड जब आप कमांड बटन की बात करते हैं वहाँ पे ए इक्वल्स टू ट्वेंटी लिख दिया, तो ये दोनों के लिए वैल्यू अवेलेबल है। क्यों है? क्योंकि दोनों का स्कोप अलग अलग है। अगर आप कमांड बटन के अंदर ही ए की वैल्यू टेन फिर नेक्स्ट लाइन में ए की वैल्यू ट्वेंटी कर देते तो वैल्यू चेंज हो जाती, टेन नहीं रहती वैल्यू, अब वैल्यू ट्वेंटी बन जाती, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि जो हमने वैल्यू ली है, चाहे हमने सेम वेरिएबल का यूज़ किया है, लेकिन वो वेरिएबल कहाँ पर यूज़ किया है? अलग अलग स्कोप में। एक हमने टेक्स्ट बॉक्स के लिए यूज़ किया है और दूसरा हमने कमांड बटन के लिए यूज़ किया है, जो यूज़ किया जा सकता है, ठीक है। फिर स्कोप ऑफ वेरिएबल्स कितने कितने टाइप्स के स्कोप हो सकते हैं किसी वेरिएबल के? प्रोसीजरल लेवल है फर्स्ट स्कोप, सेकंड स्कोप है procedural level static scope, next आता है third level module level and fourth आता है ग्लोबल लेवल। चार स्कोप्स होते हैं, procedural, procedural level static, module level and global level. First जो स्कोप आता है वो कौन सा है? फर्स्ट स्कोप आता है प्रोसीजरल लेवल वेरिएबल स्कोप। इसमें क्या होता है? Procedural is a particular block of code with a problem variable declare using dim statement. Procedural level क्या होता है? प्रोसीजरल लेवल में हम एक पूरा प्रोसीजर बनाते हैं, प्रोसीजर लाइक फंक्शन की तरह ही होते हैं प्रोसीजर्स। तो हम एक प्रोसीजर बनाते हैं जिसके अंदर हम पर्टिकुलर नंबर ऑफ कोड लिखते हैं। उस प्रोसीजर का काम क्या होता है? किसी पर्टिकुलर टास्क को परफॉर्म करना। जो हमने लाइन ऑफ कोड लिखा है उसी टास्क को परफॉर्म करने का काम किसका होता है? प्रोसीजरल लेवल का। प्रोसीजरल क्या है? प्रोसीजर आपको समझ में आ गया। प्रोसीजर एक फंक्शन है जिसके अंदर हम पर्टिकुलर ब्लॉक ऑफ कोड लिखते हैं विद इन द प्रॉब्लम, किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। जहाँ पर हमें वेरिएबल्स की नीड होगी, वेरिएबल्स को हम वहाँ पर डिक्लेयर भी करेंगे, वेरिएबल का यूज़ करेंगे, हो सके तो वेरिएबल को हम इनिशियलाइज भी करेंगे। वेरिएबल को डिक्लेयर कैसे करेंगे? By using the dim statement. जब आप प्रोसीजरल लेवल वेरिएबल की बात करते हैं तब आपको एक वेरिएबल डिक्लेयर करना है तो आप डिम का ही यूज़ करेंगे, जैसे कि एक नॉर्मल वेरिएबल के लिए किया जाता है। अब आपने जो एग्जाम्पल अब तक देखे हैं, लास्ट टाइम हमने एडिशन वाला एग्जाम्पल देखा था, वो भी एक प्रोसीजरल लेवल था, क्योंकि आपने एक कमांड बटन कंट्रोल पर ही काम किया है, पूरे के पूरे फॉर्म पर काम नहीं किया है, सिंगल एक कंट्रोल पे काम किया है। इसे हम प्रोसीजरल लेवल वेरिएबल्स को बोल सकते हैं। यहाँ पर देखिए सिंटेक्स भी लिखा हुआ है कि dim my int as integer. ये जो माई इंट है ये वेरिएबल का नेम है।
ये आप कुछ भी नेम रख सकते हैं, ज़रूरी नहीं आपको माई इंट रखना है, बाकी सब सेम रहेगा। डिम कीवर्ड का आपको यूज़ करना है, उसके बाद यहाँ पे वेरिएबल का नेम दीजिए एंड एज एज करने के बाद लास्ट में आएगा डेटा टाइप, जिस भी डेटा टाइप का आप यूज़ करना चाहते हैं वेरिएबल। डन, समझ में आया? जब प्रोसीजरल लेवल की बात करते हैं तो प्रोसीजरल में क्या होता है, एक लाइन, एक ब्लॉक ऑफ कोड के लिए हम लिखते हैं, किसी प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए हम ब्लॉक ऑफ कोड लिखते हैं एंड वेरिएबल को जब भी हम यूज़ करना चाहते हैं तो वेरिएबल को सबसे पहले डिक्लेयर करेंगे और डिक्लेयर कैसे करेंगे, डिम कीवर्ड का यूज़ करके। आपको एक एग्जाम्पल दिख रहा है प्रोसीजरल लेवल का ही। एग्जाम्पल में क्या करना है, सबसे पहले प्राइवेट सब कमांड के क्लिक इवेंट पे हम काम कर रहे हैं। सब कमांड यानी कि प्राइवेट है, सब प्रोसीजर है एंड कमांड बटन के क्लिक इवेंट पे हम यहाँ पर काम करेंगे। कमांड बटन का जो नेम है वो क्या दिया गया है, सी एम डी वन। ये आपको प्रॉपर्टीज में सेट करना होता है पहले, तब जाकर आप इसका इस तरह से नेम यूज़ कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट भी अलग अलग नेम्स होते हैं इनके। अब बात आती है वेरिएबल को डिक्लेयर करने की। वेरिएबल को डिक्लेयर कैसे किया है, dim num as integer. Dim keyword same रहेगा तभी तो हम प्रोसीजरल लेवल पे वेरिएबल को डिक्लेयर कर पाएंगे, तो डिम कीवर्ड सेम रहेगा सिंटेक्स की तरह। फिर हमने वेरिएबल का नेम लिया, वेरिएबल का नेम हमने क्या लिया है, नम एज इंटीजर। इंटीजर क्या है, डेटा टाइप। फिर नेक्स्ट वाली लाइन में आकर हमने क्या किया कि जो भी हमने वेरिएबल डिक्लेयर किया है उसका अब हम यूज़ कर रहे हैं। यूज़ क्या कर रहे हैं कि नम की वैल्यू हमने 45 दे दी और प्रिंट स्टेटमेंट का यूज़ करके उसे नेक्स्ट वाली लाइन में हमने नम को प्रिंट करवा दिया। पहले डिक्लेयर किया वेरिएबल को, वेरिएबल को इनिशियलाइज किया यानी उसकी वैल्यू असाइन कर दी एंड लास्ट, लास्ट वाले स्टेटमेंट में प्रिंट स्टेटमेंट का यूज़ करके प्रिंट करवा दिया नम को। Command button one click event is a procedural name. ये पूरे प्रोसीजर का नाम है। प्रोसीजर का नाम क्या है, क्लिक इवेंट। किसका, कमांड बटन का। और यहाँ पर जो नम है वो एक प्रोसीजरल लेवल वेरिएबल है। ये आपको बता रहे हैं इस प्रोग्राम में कौन सी चीज़ क्यों यूज़ की गई है। कमांड बटन के क्लिक इवेंट क्या है, एक प्रोसीजर का नाम है और प्रोसीजर लेवल पर जो हम यूज़ करना चाहते थे वेरिएबल उसका नेम क्या है, नम, और उसकी वेरिएबल की वैल्यू कितनी है, 45। जैसे ही ये प्रोसीजर खत्म होगा, नम को प्रिंट करने के बाद इतने ब्लॉक ऑफ कोड के बाद, यानी कि जैसे ही हमने डिक्लेयर किया, वैल्यू दी उसको और प्रिंट करवा दिया, तो प्रिंट करने के बाद आप कहीं पर भी इस वैल्यू का यूज़ नहीं कर सकते। आप जाएंगे यहाँ पर लिखेंगे text box one, text box one में नम की वैल्यू को प्रिंट कर दो या नम की वैल्यू को डिस्प्ले कर दो, ऐसा नहीं हो सकता। वो एक अलग कंट्रोल है, कमांड बटन एक अलग कंट्रोल है। यहाँ तक कि आप दो कमांड बटन में सेम वैल्यू का यूज़ नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? आप वापस से डिक्लेयर कर लीजिए, वहाँ पर भी नम एज इंटीजर कहिए और नम की वैल्यू कुछ और दे दीजिए, प्रिंट कर दीजिए, वो इजीली हो जाएगा। लेकिन ये वाली वैल्यू आप एक्सेस नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि ये एक प्रोसीजरल लेवल वेरिएबल है। जैसे ही प्रोसीजर खत्म होगा ये डिस्ट्रॉय हो जाएगी, वेयर द प्रोसीजरल एंड।
एंड सब क्या इंडिकेट करते हैं कि आपका प्रोसीजर जो है यहाँ पर खत्म हो गया, फिनिश हो गया। तो स्टूडेंट्स ये था हमारा आज का टॉपिक। आज हमने डिस्कस किया स्कोप ऑफ वेरिएबल का introduction part and first scope of variable which is procedural level variable scope, जिसके अंदर हमने definition, syntax and example with explanation discuss किया है। आई होप कि टॉपिक आपको समझ में आया होगा। अगर फिर भी इस वीडियो को समझने में आपको कोई डाउट आता है देन आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए देन लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, कमेंट करना ना भूलें। आपने सब्सक्राइब कर दिया देन अपने फैमिली में अपने फ्रेंड से सब्सक्राइब करवा सकते हैं। Thanks for watching my video.
हमारे channel Study Hack with MAHAK को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो बाकी सभी डिवाइसेस से भी सब्सक्राइब करा सकते हैं, क्योंकि सब्सक्राइबर्स बहुत ज़रूरी हैं। देन कमेंट करें।